ईलो कि वेलकम बैट नाट्व वेलोग दोस्तो आज की स्टूडियो नहीं दिखाने वाले आपको जगन्नाजिंद सुवाज descosh कटला अलवर के अंदर और दोस्तों आज हम करवाने वाले आपको भूड़े जगनारित दर्संद और दोस्तों 15 तारिक को जगनाज जी की यात्रा निकली थी रत यात्रा जो की रूप बास वाले जगनाज जी मंदर पहुची थी और 16 तारिक को मेला लगा था फिर 17 तारिक को कल उनकी वर्माला डली थी वर्माला मौतसव हुआ था और मेला भी लगा था तो कल उनका विवा ह हो चुका है वहीं पर जो जगनाच जी मंदिर रूप बास में वहां पर और आज 18 तारीक है तो आज का भी मेला है और कल 19 तारीक है तो 19 तारीक को उनकी जो बारात है वो वापिस आएगी यहां सुबास चोप कटला के अंदर और तब तक यहां पर बुड़े जगनाच जी वि जगनाच के दशिए नहीं होते हैं और लगवक्त तेन चार दिन यहां पर बोड़े जगनाच जी रहते हैं तो जोब आपकी मनोकामना भी आपर सब और हम भी आपको औको दर्सन करवाएंगे बूरे जगनाच जी महाराज के ने सब्सक्राइब हूं हो और अंदर अभी वराजमान है बुड़े जगनाज जी वह वराजमान है तो आपको दिखाएंगे और यह चारो तरफ का नजारा है कि इस प्रकार का यहां पर भी हनवान जी का मंदर बना हुआ है और यह सुबास चौक पुराना कटला एडरस आप आ सकते हैं यहां पर और यह मंदी लगी हुए मंदी के सामने तो चलिए दोस्तों आपको दर्सन करवाते हैं यह भीया मिलें अभी और इन भीया से पूछते हैं हम यह जो बूड़े जगनाज जी महराजे कब रहते हैं यहां पर साल निगलते हैं जब जगनाजी भी आने जाते उसके दूसरे दिन इसक दर्सन अपन कर सकते हैं जब वह रूप बास ब्याने के लिए जाते हैं जान की माता जी के तो चलिए दोस्तों बूड़े जगनाजी के दर्सन करवाएंगे तो चलिए दोस्तों देख केमरें उन करते हैं और आपको दिखाते हैं यह अंदर से कुछ इस परिकार का मंदिर और यह है नीचे का नजर आप देख सकते हैं कुछ इस परिकार का सुबास चौप कटला अलोर चलिए आपको दर्सन करवाते हैं और मंदिर परिशर हमने दिखाया ही था विछली वीडियो में इसके अलावा अब हम करवाने वाले हैं आपको बूड़े जगनाच जी के दर्सन तो यह लगबग चार पांच दिन रहता है मन्दिर के अंदर जब जगनाच जी महाराज वियाने के लिए चले जाते हैं रूपबास वाले जगनाच जी मंदिर में तब तक देखो यह है बूड़े जगनाच जी महाराज तो दोस्तों आप दर्शन कर सकते हैं बूड़े जगनाज जी माराज के कुछ इस फिरकार का मंदिर है ये और ये यहाँ पुजारी बैठे हुए है ये देखिए देखो और ये काफी नारियन यहाँ पर बांध रखे हैं ये देखो जो अपनी मनो कामना पून करने के लिए इने बांध कर जाते हैं उनकी आस्ता का पृत्रीक है ये ये देखिए अभी स्याम को भीड़ लगी हुई है काफी मंदिर के अंदर क्योंकि जो बूड़े जगनाच जी है वो दर्सन चार-पांच दिन ही देते हैं पूरी साल में एक बार दर्सन देते हैं जब जगनाच जी महराज बयाने के लिए जाते हैं रूप बास में ये देखिए तो आप दर्सन कर सकते हैं दोस्तो हमारे बैक में आप देख पा रहे होंगे बूड़े जगनाच जी के दर्सन आप कर पा रहे होंगे मंदिर आपको दिखाई दे रहा होगा कुछ इस फरकार का न जा रहा है अभी भक्तों की बीड़ियां पर लगी हुई है ये देखो मंदिर परिशर में धिरे धिरे भी बढ़ रही है तो आपको पूरा व्यू दिखाते हैं मंदिर के दुबारा दर्सन करवाते हैं एक बार फिर चलते हैं और दोस्तों एक चीज और मैं बता देता हूँ आप लोगों को जो जगनाथ्पुरी ए वहां के बादuffy में ही जगनाथर महराज के रत्हयात्रा और जो विवाह है वह करवाया जाता है वहां के बाद उसके अलावा कहीं भी नहीं वता और पुरी जगनाथ की अलावा यहीं पर सबसे बड़ी रत्यात्रा निकाली जाती है यह देखो और भक्तों का तांता लगा हुआ है कुछ इस फिरकार का यह मंदर है संग मरमर पत्थर से निरमित किया गया है और लगबग 200 साल पुराने यह मंदर पताया जाता है कि यह राजा महराजाओं का मंदर है और ज यह हैं दोस्तों बुड़े जगनाज जी महराज जिनके दर्सन आपको साल में एक बार होते हैं और यह हैं दोस्तों सुवाज चोक कटला के अंदर और यह बुड़े जगनाज जी महराज है जब नए जगनाज जी महराज रूप बास में ब्याने के लिए चले जाते हैं तो ये विराजमान रहते हैं पांस दिन के लिए यहाँ पर और भक्त खुब यहाँ पर दर्सन करने के लिए आते हैं बुड़े जगनाजी के और फिर जब वो ब्याके आ जाते हैं बरातले के वापिस यहाँ पर आ जाते हैं फिर ये वापिस उनके पीछे विराजमान हो जाते है तो ये साल में दोस्तों एक बारी दर्सन देते हैं तो कुछ इस फिरकार की जान कर रही दोस्तों चलिए दोस्तों इस फिलोग को यहीं पर करते हैं दियेंड और मिलते हैं किसी नेश वीडियो में धमागदा टोपिक के साथ अब तब तक के लिए जैहिंड जै भारा टे केर बाई बाई लवी ओल